आठ माई को 36 गण के रायपुर स्थित शंकर नगर के श्री चंद प्रभू दिकंबर चैन मंदिर में सबी श्राबक गड़ों को धार्मिक रियाएं से खाने जेती पाठशाला का यूचन किया गया ये धार्मिक पाठशाला विगत एक वर्ष से लगातार चल रही है जिसमें सबी लोगों को ब्रमचारी सुनीर खयाजी का निर्देशन एवं सानिद्य राप्त को रहा है अक्षित रतिया के शुब अवसर पर दसमाई को जैपूर के जनकपुरी स्थित जोती नगर के जैन मंदिर में आचारशी शशांक सागरजी महराज के अवतरन देवा सैवं पिच्छी का परिवर्तन समारू के पूस्टर का विमोचन किया गया इस दोरान भक्तों को आचारशी शशांक सागरजी महरा ससंग का सानिद्य मिला साथी भक्तों ने प्रभू कुंथू नात भगवान के मुक्ष कल्यान के अवसर पर भक्ती पूर्वक निर्वान लाडू अर्पित किया नौ माई को मद्य प्रदेश के टीकमगड इस्तित श्री शांतीना दिगंबर जैन चात्रवास संस्क्रित विध्याले के परामशिदाता जैपोर निवासी आदर्णिय श्री शीतल जंद जी जैन ने विध्याले के छात्र को अपना निर्देशन अशिरवाद प्रदान किय इस दोरान सभी छात्रों ने ढोल नगाडों के साथ उनका स्वागत किया गर्णी आरिका श्री विध्या श्री माताजी ससंक के सानेदे में राजिस्तान के जैपोर इस्तित श्री महवीर दिगंबर जैन मंदिर में जिन सहस्तर नाम पार्ठ का आयूजन हुआ इस दोरान गुरुमा ने भक्तो को अक्षेत्रितिया का महत्व समझाया साथी से भार्ठनगर के जैन समाज ने गुरुमा के सानिदे हितू श्रीफल भेट किया मद्यप्रदेश खरगोन के सनावद इस्तित ओधनपोर के दिगंबर जैन मंदिर में दसमाई को भक्तो द्वारा प्रभु आदिनाद भगवान का जालबी शिक किया गया यह आयूजन अक्षेत्रितिया के शुबवसर पर आयूजित हुआ